वाक्य में क्रिया का बहुत महत्व होता है। आप सभी जानते हैं कि कर्म के बिना वाक्य बनाया जा सकता है, लेकिन क्रिया के बिना वाक्य नहीं बनाया जा सकता। कहीं कहीं पर तो आपको आश्चर्य होगा कि कर्ता के बिना भी वाक्य बनाया जा सकता है। जैसे बाढ़ पीड़ितों की सहायता की गई, अब यहाँ पर कर्ता ही नहीं है, लेकिन क्रिया के बिना कोई वाक्य नहीं बन सकता। तो इसलिए क्रिया को समझना बहुत आवश्यक है। क्रिया वाक्य की महत्वपूर्ण रचना है, क्योंकि कोई भी बात बिना क्रिया के पूर्ण नहीं हो सकती। क्रिया के भेद भी विभिन्न प्रकारों से किए गए हैं। कर्म के आधार पर क्रिया के भेद किए गए हैं। इन कर्म के आधार पर जो क्रिया के भेद हैं वो दो प्रकार के, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया।